जिसे हम astral यात्रा कह रहे हैं, वो बस अपने ईथरी शरीर को यहाँ वहाँ घूमने देना है। ऐसा करने के लिए बहुत साधना ज़रूरी है। प्राण शरीर बाहर निकालकर वापस डालना आसान है। ईथरी शरीर के लिए बहुत साधना चाहिए।
Astral यात्रा क्या होती है? कहते हैं कि बस आप लेट सकते हैं, यानी सभी नहीं, पर जिन्हें इसका अनुभव होता है, वे शरीर से बाहर निकलकर कुछ समय बाहर रहते हैं और फिर अंदर आ जाते हैं।
देखिए, ज़्यादातर लोग, मैं जानता हूँ कि यहाँ कई चीज़ें हो रही हैं। अमेरिका में सभी astral यात्राएँ कर रहे हैं। यह सिर्फ़ भ्रम है।
Okay?
लोग लेटकर कल्पना करते हैं कि वो यहाँ वहाँ उड़ रहे हैं। ऐसा नहीं होता। दुर्भाग्य से जब हर तरह के लोग ऐसी चीज़ें करने लगते हैं, तब यह मज़ाक बन जाता है। astral इसे कहते हैं। देखिए, पाँच प्रकार के शरीर हैं। भौतिक शरीर, मानसिक शरीर, ऊर्जा शरीर, ईथरी शरीर और आनंद शरीर। ये शरीर के पाँच आयाम हैं।
We are referring to everything as body in yoga.
हम योग में हर चीज़ को शरीर कहते हैं, ताकि आप इसे एक भौतिक इकाई के रूप में समझ सकें। हालाँकि आखिरी दो भौतिक नहीं हैं, फिर भी हम उन्हें शरीर कहते हैं, क्योंकि योग एक तरीका है, न कि फिलॉसफी। योग फिलॉसफी नहीं है, ये एक तरीका है, यानी कुछ चीज़ों का उपयोग करने के लिए हमें एक तरीके का इस्तेमाल करना है। astral शरीर बाहर आने का मतलब है भौतिक शरीर, मानसिक शरीर, ऊर्जा शरीर और आनंद शरीर को यहीं रखकर सिर्फ़ ईथरी शरीर को चारों तरफ़ घूमने देना। यानी आप यहाँ अपने काम कर सकते हैं क्योंकि आपका भौतिक शरीर, मानसिक शरीर और ऊर्जा शरीर बरकरार है, बस ईथरी शरीर कहीं और है। ये एक तरह की महारत है। ये मानसिक स्तर पर नहीं हो सकता। ऐसा करने के लिए ज़बरदस्त साधना करनी ज़रूरी है। ईथरी शरीर की तुलना में प्राणिक शरीर भौतिक है। इसकी उपस्थिति ज़्यादा भौतिक है। ये ऊर्जा है, पर एक भौतिक ऊर्जा है। ईथरी शरीर में बीच की ऊर्जा होती है, न तो भौतिक, न उससे परे, बल्कि बीच की स्थिति। आनंदमय शरीर भौतिक से बिल्कुल परे है। तो प्राण शरीर बाहर निकालकर वापस डालना आसान है और वो ज़्यादा बड़ा अनुभव होता है, क्योंकि आपका एक भौतिक हिस्सा बाहर जाकर वापस आता है। ईथरी शरीर के लिए ज़्यादा साधना ज़रूरी है, क्योंकि वो आपके अनुभव में भी नहीं है। उसे आप तभी छू सकते हैं जब आप अपने अंदर साधना और तीव्रता के एक स्तर पर हों। पर हर गली नुक्कड़ पर आजकल astral यात्रा हो रही है, वो सिर्फ़ भ्रम है।